नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज हम आधुनिक भारत के इतिहास में मुख्य षड्यंत्रकारी मामलों के बारे में पढ़ेंगे, जैसे कि मुजफ्फरनगर षड्यंत्र है, अलीपुर षड्यंत्र है, दिल्ली षड्यंत्र मुकदमा है, कानपुर षड्यंत्र मुकदमा है, काकोरी षड्यंत्र है, लाहौर षड्यंत्र है, मेरठ और चटगांव षड्यंत्र। ठीक है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण जो षड्यंत्रकारी मामले हैं जिनसे क्वेश्चंस हमारी एग्जामिनेशन में उठते ही उठते हैं, क्योंकि आप देखेंगे कि कोई ना कोई षड्यंत्रकारी जो मामला या केस दे देते हैं ये लोग, और उसके बाद में या तो फिर आपको मैच कराने के लिए दे देते हैं कि कौन से सन में हुआ या फिर कौन से नेता इससे संबंधित हैं। ठीक है, या फिर अगर मुख्य परीक्षा की दृष्टि से देखा जाए तो शॉर्ट नोट भी पूछ लिए जाते हैं पंद्रह शब्दों में, पचास शब्दों में कि मुजफ्फरनगर षड्यंत्र। ठीक है, तो इस पर आपको लिखना है कि फिफ्टी वर्ड्स में, तो आपको पता होना चाहिए कौन कौन से नेता इसमें शामिल थे और इसका उद्देश्य क्या था, क्यों हुआ था ये षड्यंत्रकारी जो मामला है। ठीक है, और किस किस को फांसी या फिर कोई सजा हुई। ओके, तो सबसे पहले हम देखेंगे मुजफ्फरनगर षड्यंत्र मामला जो कि 1908 से संबंधित है। ठीक है, तो वर्ष 1908 में यह घटना घटित हुई थी। प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस इस मुजफ्फरनगर जो षड्यंत्र मामला है उससे संबंधित थे। वर्ष आपको याद रखना है 1908। ठीक है, तो इसमें क्या किया था, प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस ने मुजफ्फरनगर के न्यायाधीश किंग्सफोर्ड पर बम फेंकने का प्रयास किया था, लेकिन यह प्रयास असफल रहा था। इसमें दो ब्रिटिश महिलाएं मारी गई थी। ठीक है, तो उसके बाद में जो प्रफुल्ल चाकी एवं खुदीराम बोस को गिरफ्तार कर लिया गया था। प्रफुल्ल चाकी ने आत्महत्या कर ली थी और खुदीराम बोस को फांसी दे दी गई थी। इसके अलावा इसमें चौंतीस लोगों को गिरफ्तार किया था प्रफुल्ल चाकी एवं खुदीराम बोस के साथ साथ। ठीक है, और अरविंद एवं बारिंद्र जो घोष हैं, दोनों घोष ब्रदर्स हैं, इन दोनों भाइयों के ऊपर अलीपुर षड्यंत्र मामले के तहत मुकदमा चलाया गया। अब देख लेते हैं हम अलीपुर षड्यंत्र जो मामला है वो क्या है। अलीपुर षड्यंत्र मामला भी 1908 में यहाँ पर हुआ था। इसमें यह मामला चलाया गया था अवैध हथियार तलाशी। ठीक है, तो अवैध हथियार तलाशी से रिलेटेड संबंधित यह मामला है अलीपुर षड्यंत्र केस 1908 में। जो घोष ब्रदर्स हैं, अरविंद घोष और बारिंद्र घोष, इन पर यह मुकदमा चलाया गया था। तो आपको याद रखना है इन दोनों को, जो घोष ब्रदर्स हैं उनको अलीपुर षड्यंत्र मामले के तहत बंदी बनाया गया था अवैध हथियार तलाशी के मामले में। ओके, अब आप देखेंगे दिल्ली षड्यंत्र जो मुकदमा है 1911 में हुआ था, जिसमें सचिन सान्याल एवं रास बिहारी बोस की प्रमुख भूमिका रहती है। इन्होंने क्या किया था, जब राजधानी कलकत्ता से दिल्ली शिफ्ट हो रही थी तब लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने का प्रयास किया था, लेकिन यह प्रयास भी असफल ही रहा था। तो सन 1911 की ये घटना है। तो दिल्ली षड्यंत्र मुकदमा तो आप सभी को याद ही रहता है। ओके, नेक्स्ट है कानपुर षड्यंत्र केस जो 1924 में संपन्न हुआ था। देखिए कानपुर षड्यंत्र केस में क्या आरोप लगाया था ब्रिटिश सरकार ने। ब्रिटिश सरकार ने यह आरोप लगाया था जो साम्यवादी हैं वो ये चाहते हैं कि ब्रिटिश भारत, जो ब्रिटिश सम्राट है उसको ब्रिटिश भारत की जो संप्रभुता है, ठीक है, तो उससे वंचित रखना चाहते हैं, ब्रिटिश भारत की सत्ता से उन्हें वंचित रखने का प्रयास कर रहे हैं। इसीलिए कानपुर षड्यंत्र केस या मामला चलाया गया था। कौन-कौन इसमें शामिल थे, देखिए जो मुख्य नाम है मुजफ्फर अहमद हैं, एम ए डांगे हैं, शौकत उस्मानी हैं, नलिनी गुप्ता हैं, सिंगारवेलु चेटियार हैं और गुलाम हुसैन हैं। तो इन सभी को गिरफ्तार कर लिया गया था और चार चार वर्ष की यहाँ पर सजा भी सुनाई गई थी। लेकिन जो गुलाम हुसैन हैं वो सरकारी दूत बन गए थे, एक प्रकार से गुप्तचर बन गए थे, इसलिए उनको सजा से मुक्ति दे दी गई थी। ठीक है, तो गुलाम हुसैन बाप जो सरकार के क्या बन गए थे, गुप्तचर बन गए थे और सभी को चार चार वर्ष का कारावास दे दिया गया था। तो ये था कानपुर षड्यंत्र केस 1924। नेक्स्ट है काकोरी षड्यंत्र केस 1925, काफ़ी फेमस यह षड्यंत्र मामला है। देखिए 9 अगस्त 1925 को यहाँ पर क्या हो रहा था कि सहारनपुर से लखनऊ की ओर एक ट्रेन जा रही थी और उसको लूटने का प्रयास किया गया था। कुछ जो एच आर ए के सदस्य थे उन्होंने यहाँ पर लूटा लूटने का प्रयास किया था और चार हज़ार रुपये की लूट की गई थी। ओके, तो ट्रेन को काकोरी नामक स्थान पर लूटा गया था, सहारनपुर से लखनऊ की ओर ट्रेन जा रही थी, जिसमें जो मुख्य कौन-कौन सदस्य थे जिन्होंने लूटने का प्रयास किया था उसमें देखेंगे अशफाक उल्ला खान हैं, राम प्रसाद बिस्मिल हैं, रोशन सिंह हैं और राजेंद्र लाहिड़ी हैं। इनमें से इन चारों को तो फांसी की सज़ा दे दी गई थी, उनतीस क्रांतिकारियों को गिरफ्तार किया था। ठीक है, तो चारों को यहाँ पर फांसी की सज़ा दे दी गई थी। जो मुख्य नाम है इनको आपको याद रखना है। ओके, अशफाक उल्ला खान, राम प्रसाद बिस्मिल, रोशन सिंह और राजेंद्र लाहिड़ी। नेक्स्ट केस आता है लाहौर षड्यंत्र केस 1928। यह लाहौर षड्यंत्र केस द्वितीय भी कह सकते हैं इसको। ठीक है, तो इसमें भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु ने क्या किया था, लाला लाजपत राय की जो हत्या हुई थी उसको उसका बदला लेने का प्रयास किया गया था और लाहौर में जो पुलिस अधिकारी थे सांडर्स, ठीक है, तो उसकी हत्या कर दी गई थी इन्होंने। तो दिसंबर 1928 से संबंधित यह मामला है। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को बाद में फांसी दी गई शायद 1931 के आसपास। ठीक है, तो आपको याद रखना है लाहौर षड्यंत्र केस 1928, लाला लाजपत राय की जो हत्या हुई थी तो उसी का बदला लेने के लिए इन्होंने यहाँ पर सांडर्स की हत्या कर दी गई थी। मेरठ षड्यंत्र मुकदमा उन्नीस सौ उनतीस, इसमें भगत सिंह एवं बटुकेश्वर दत्त संबंधित हैं। इन्होंने क्या किया था, सार्वजनिक सुरक्षा विधेयक एवं व्यापार विवाद विधेयक था, पब्लिक सेफ्टी बिल और व्यापार विवाद विधेयक। ठीक है, तो इसके विरोध में 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय विधानसभा पर बम फेंकने का प्रयास किया था, बम फेंका था अंदर। ठीक है, तो इसीलिए ये मेरठ षड्यंत्र मुकदमा चलाया था भगत सिंह एवं बटुकेश्वर दत्त पर। तो आपको ये दो मुख्य नाम याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम में सीधे सीधे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। जब अगर मुख्य परीक्षा की बात आएगी तो जैसे मेरठ षड्यंत्र मुकदमा, तो आपको मुख्य मुख्य जो पॉइंट्स हैं, कीवर्ड्स हैं, वो लिखने ही लिखने हैं। ठीक है, तो उन्हीं से आपको मार्क्स हासिल होंगे और ये आपकी जो प्रारंभिक परीक्षा है उसमें भी हेल्प करेगा ही करेगा, क्योंकि भगत सिंह एवं बटुकेश्वर दत्त और दूसरे ऑप्शन भी आपको दे देंगे लेकिन आप कन्फ्यूज हो जाएंगे। इसलिए हमने जो मुख्य षड्यंत्रकारी जो मामले हैं उनको एक स्लाइड में ले लिया है और आपको एक जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको समझाने का प्रयास किया है। ठीक है, अब है चटगांव शस्त्रागार छापा 1930। देखिए जो सूर्य सेन के नेतृत्व में इंडियन रिपब्लिकन जो आर्मी थी उसके सदस्यों ने चटगांव जो शस्त्रागार है उस पर मई 1930 में धावा बोल दिया था, ठीक है, और उसे लूटने का प्रयास किया था, लूट लिया था। ओके, तो इंडियन रिपब्लिकन जो आर्मी है उनके सदस्यों ने, तो इसमें अन्य सदस्य कौन-कौन थे सूर्य सेन के अलावा? सूर्य सेन ने तो नेतृत्व किया ही था, अनंत सिंह हैं, गणेश घोष हैं, कल्पना दत्ता हैं और आनंद गुप्त, ठीक है। तो ये कुछ अन्य सदस्य थे, इनके नाम भी आपको ध्यान रखने हैं। 16 फरवरी 1933 को सूर्य सेन को गिरफ्तार कर लिया गया था एवं 1934 में इनको फांसी भी दे दी गई थी, लेकिन जो कल्पना दत्त हैं उनको आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी। तो आपको ये मुख्य नाम याद रखने हैं, एक तो सूर्य सेन है, कल्पना दत्त बहुत ही मुख्य नाम है, इसके अलावा अनंत सिंह है, गणेश घोष हैं, कल्पना दत्त हैं और आनंद गुप्त हैं, ठीक है। तो चटगांव शस्त्रागार मामला आपने देखा। तो ये जो मुख्य 7-8 मामले हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इनसे क्वेश्चंस उठते ही उठते हैं। हम जो कोर टॉपिक्स हैं उन पर डिस्कस करने की कोशिश करते हैं जिससे कि सभी स्टूडेंट्स को लाभ हो। ज़्यादातर जितनी भी एग्जाम्स हैं, चाहे यूपीएससी वाली एग्जाम हो, चाहे आरएस की एग्जाम हो, चाहे जो अन्य स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन की एग्जाम हो, तो इनमें ये क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो हम वही इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं, वही इंपॉर्टेंट जो टॉपिक हैं उन पर डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। और काफ़ी जो कन्फ्यूजन वाले हैं इसमें देखो काफ़ी कन्फ्यूजन वाले टॉपिक्स होते हैं, ये हर एक किताब में एक मतलब समराइज फॉर्म में मिलते नहीं हैं, इसीलिए हम उन्हीं बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। अगर आपको कोई ऐसा टॉपिक लगे कन्फ्यूजन वाला तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो उस पर हम वीडियो के माध्यम से चर्चा कर सकते हैं। Thank you so much.